तो फिरेट्च आज हम बात करने वाले हैं कि अपने लैप्टॉप या डेस्टोप में किस तरीके से सीरियल नमबर को जान सकते हैं कभी कवार हमें जरूरत पढ़ जाती है सीरियल नमबर या मोडल नमबर की हमें मालूम नहीं होता तो इसके लिए simply हमें करना क्या है हमें search box में run लिखना है लिए box open होगा तो हमें इसके अंदर msinfo 32 लिखकर ok करना है जैसे ही हम ok करते हैं हमारे पास एक system की information आ जाती है है तो यहां पर आप चेक करेंगे कि हमारा सीरियल नमबर और मोडल नमबर कहीं शो कर रहा है यह नहीं कर रहा तो simply हम इसको check कर लेते हैं इसको scroll से नीचे की तरफ लाते हैं और नीचे की तरफ लाते हैं तो हमें कि सीरियल नमबर की जुरूरत है तो उसमें यह कहीं मैंसल नहीं है तो हम उसके लिए simply दूसरे steps हम देख लेते हैं कि हमारा सीरियल नमबर कैसे शो करेंगा तो simply हम सर्च बोक्स में cmd लिखकर एंटर करेंगे जैसे एंटर करेंगे हमार सामने कमांड पर मोट ओपन हो जागा तो इसके अंदर हमें लिखना है WMIC space bios space get कि इस पेस सीरियल नमबर तो simply यह लिखने के बाद हमें एंटर करना है तो जैसे हम एंटर करते हैं कि हमार सामने हमार सीरियल नमबर शो कर देता है तो देन हमें सीरियल नमबर पता चल चुका है तो हमें अब मोडल नमबर की जोड़ता है तो हमें एक और कमांड लिखने पढ़ेंगे यहां पर WMIC space CS product इसको लिखने के बाद हम एंटर करेंगे जैसे हम एंटर करते हमार सामने इस लैप्टोप से रिलेटर सारी इंफ्रमेशन शो कर जाता है तो हमें जो जो रिक वैरेमेंट है वो सारी चीज़ हम यहां से नोट कर सकते हैं तो सिंप्ली यह तो इस तरीके से आप भी अपने लैप्टोप या डैस्टोप का सीरियल नंबर या मोडल नंबर निकाल सकते हैं अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो प्लीज लाइक सब्सक्राइब सेर करना ना भूले झाल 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 झाल